आधर्निय प्रेंका गांधी जी, आधर्निय मुख्मंत्री अशोग गैलोज जी, हमारी अध्यक्ष लोटास्रा साहब, विदान सभा के अध्यक्ष ईपी जोशी जी, हमारे प्रभारी रन्दावा साहब, अभी आपके बीच में भाशन दे रहे ही थी, हमारी छेत्री विदाय नधा रेक सेया और ची सेस्टा रभी जाखे मंचकर अमर्ट विधार जी बाकी सभी हमारे मंद्री विधायक नेतागन् 땅ड की आि कि उग्ञ्ण डाक तौर सहुआ घुया कॉंख्ळेस के सेवा दर्ल के सभी नेतागन्स आज मौजूद हैं मैं एक बार पुने अपनी तरफ से आप सब लोगों की तरफ से आधर निये प्रेंगा जी का तौसा आने पर बहुत-बहुत स्वागत करता हूं प्रेंगा जी आज यहां पर आई है हमको संदेश देने के लिए और राजिस्थान के अंदर जो चुनाभ होने वाले हैं किन मुद्दों पर हम आगे बढ़ रहे हैं हमारी पार्टी की सोच क्या है और किन मुद्दों को लेकर हमारी पार्टी हमारा संग्ठन आने वाले चुनाव को जीतने जा रहा है किन मुद्दों को रिखांकित करना है इस पर आधरनिय प्रेंका जी हमारी आपको अपनी बात बताएंगी साथियों ये सिक्राइविधान सबाच्षेत ये दोसाजला ये पूरा अलाका है या के छीत के लोगों ने हमेशा से कॉंग्रेस पार्टी का साथ दिया है और कॉंग्रेस पार्टी ने जो विकास प्रगती लोगों के देख रे एक 36 कौमों को प्यार और प्रेम देकर आगे बढ़ाने का काम किया है मुझे गर्व है कि इस जिले से यहां का सांसद में आपके बीच में रहा हूं और आपने हमेशा हमारे हाथ की पहचान है इस हाथ के पहचान को आपने हमेशा बरकरार रखा और हमेशा वोट और समर्थन स्थान देकर हमको ताकत दी है प्यांका जी आज यहां पर हमारी सरकार है केंद में भाजपा की सरकार है कि इस पूरे ारे तेरा जलोंके अंदर जो हमारी ERCP की योजना थी, जो भाजपा के काल में बनी थी, इन पांच सालों में हमारी सरकार ने उस पर काम किया है, लेकिन यहां के लोगों को, यहां के जन्टा को, यहां कर विशेर सूप से किसानों को, जो दिक्वतों का सामना करना पड़ रहा है, वो सिर्फ इसलिए करन पड़ रहा है कि केंद की सरकार बेद भाव की भावना से काम कर रही है, केंद की सरकार में 25 के 25 मंतरी भाजपा के हैं, पूर भामत की सरकार है, पदान मंतरी मोदी जी ने अजबेर में आकर राजिस्थान मर एक नहीं दो दो बार कहा था, कि ERCP की परियोजना को, हम के प्रियोजना हो पेजल के प्रियोजना हो हमारी सरकार ने बहुत अच्छा कामर्षेतर में किया है और अभी भी छो dpr भना है उसमें छैत्र की अगर कोई गाव पंचाइत रह गए हैं हमारी सरकार दुबारा बनेगी उन गाव पंचाय तो वो DPR में हम शामिल करवाएंगे यार्शीपी की इस बात को मैं आपको आश्पास देना चाहता हूं चार प्रदेशों में चुनाव है मद्प्रदेश में, 36 गड़ में, तेलंगाना में अभी प्रियंक्या जी और अधनी राहूल गांदी जी तेलंगाना में थी एक दिन पहले वहाँ पर सब लोग मान चुके हैं कि कॉंग्रेस की लहर चल रही है, प्रचन बहुमत के सार हम तेलंगाने में सरकार बनाने जा रहे हैं मद्प्रदेश में बनाएंगे, 36 गड़ में रिपीट करेंगे और राजेस्थान के अंदर जो 30 साल की परिपाटी होती आई है कि पांच साल बिजेपी और पांच साल कांग्रेस इस परिपाटी को तोड़ना पड़ेगा बेरो भाईयों, इस काम को आप लोग कर सकते हो, दोसा जिला कर सकता है, सिकराय के लोग कर सकते हैं और आप लोगों पर मैं ऐसा मानता हूँ कि मेरा एक विशेश अधिकार है इस छेत के लोगों ने, इस जिले के लोगों ने, हर कौम बिर्दादी धर्म के लोगों ने, हमेशे हमको विशेश अशरवाद दिया है स्वड़ के पालेट सामिया से पांच से बार सांच सद रहे, रमा जी नहीं, मैं भी यहाँ पर आपका पीच सांच सद रहा और मुझे आदें प्रेंका जी पहली बार यहां चुनाव ने आया, 2004 में, मेरी चुनावी सवा थी, सोनिया गान्दी जी विशेज सूप से कहाँ पर आए थी, दौसा कॉलिज में हमारी सवा थी, उनकी सवा से, जो आशिरवाद हमको मिला, मुझको मिला, मैं मातर 26 साल के उमर में कॉंग्रेस के मजबूत गड़ के नाम से हो गई है और आप लोगों का श्रेज आता है इसलिए आपकी जिमेदारिय बढ़ गई है आपका दाई तो बढ़ गया है पूरा देश देख रहा है कि राजिस्थान की जनता किस करवट बदलेगी जब मुश्किल समय आता है आप लोगों ने मुझे और हम सब को आशिरवाद दिया प्यार दिया जब दिक्कत का समय आया अच्छे समय में खुशियों में सब सामिल होते हैं लेकिन दुख परिशानी कठनाई में सिर्फ अपने सामिल होते हैं और यहां का जो संबंद एस मिट्टी का यहां के लोगों का वो इस जीवन में तो टूटने वाला नहीं है और मैं तो अगले में नहीं टूटने दूँगा आपको वादा कर कर जाता हूं औ और आज प्रियंका जी मारे बीच में आई हैं राहुल गानी जी मारे बीच में याता करकर गए थे इस छेट के जनता ने हमेशा कॉंग्रेस पार्टी को मदद कर यह ताकर दी है हम लोगों ने बढ़िया काम किया है आपके बीच में जो विकास हुआ है हमारे मंत्री जिले पर उम्मीद्वार कॉंग्रेस पार्टी जितना चाहिए किसी का अगर को मन बेद है भी छोटा मुटा मन मुटा उसको भूल जाओ और जैसा राहूल गांदी जी बोल रहे हैं नफरत की दुकान में नफरत के बाजार में महबत की दुकान खोलनी है अब तो महबत की चर्च लगातार बढ़ता जा रहा है बाजपा के लोग चिंतित हैं परेशान हैं घबराए होएं हैं समझ में नहीं आ रहा किसको कहां पर टेकर दें वो सब लोग जानते हैं कि इस बार कॉंग्रेस मजबूती से चुनाव लड़े है सब एकता से चुनाव लड़ेंगे और स्थान में अब तिहास कायम करें और कॉंग्रेस पाड़ी की सरकार बनाएं मैं एक बार पुने प्रेंगा जी आपका स्वाग करता हूं दोसा की जनता हमेशा पलक पावड़े बिचाए चाह सोनिया जी हो चाह राहूल जी हो चाह आप हो आपकी बात को हम लोग कभी इंकार करने वाले नहीं हैं आप आवान करके चले जाओ सारी की सारी सीट कॉंग्रेस पार्टी की जोली में चाल कर देंगे यह मैं आपको जनता की तरस आश्वा संदे सकता हूं आप सब इतनी भारी ताराज में आएं आपका धन्यवाद करता हूं और एक बार क्योंकि हैं यह कॉंग्रेस पार्टी कॉंग्रेस पार्टी बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंद राम राम साथ